कि आफिर लोगों का मन जो है ना बहुत सेंसिट्यू रहता है थोड़ी सी बात होगी तो उनको रोना आएगा थोड़ी सी बात होगी तो वो एमोशन हो जाएंगे दुख हो जाएगा थोड़ी बात के उपर वो अफसेट हो जाएगे और स्पेशली उनको रोना आना या दूख होना या गुस्सा आना ऐसा ज्यादा होता है चोड़ी बात के उपर भी तो उसके बारे में मैं आपको आज एक केस्ट्री बताने वाला हूं ताहिए हमारे चैनल में आपका स्वाधत है मेरा नामें डॉक्टर दीपक केड़कर में म मनुविकार सेख्ष्णों दथा व्यसंव की तंगियों महराष्ट में आखोला में नागपूर पुने और मुंबई यहां हॉस्पिड्ट से यहां प्रैक्टिस करता हूं हमारे यह मनुविकार दथा व्यसंदी लोगों को भरती करते हैं इससारों के सात मेरिसारों के उसको कुछ भी बोल दिया किसने तो वो एक दम एमोशनल हो जाएगे कि मुझे ऐसा क्यों बोला मुझे ऐसा क्यों डाटा मेरे को खाना खाने के लिए क्यों बोला बोला ने तो खाने के लिए क्यों नहीं बोला या उसको पढ़ाई कर तो उसको घुसा जाएंगा या मुझे तो इसा है कि जैसा मजाग में बोलता हूं कि जैसा उपर टंग की बरीवे पानी की और वो सकते जाम रहें कि उसकी बढ़राइब कि यह है जुक्त इसलेट अधिया लो इसको इसको अई-सको मत बोलो उसको अब्क कर ने तो ऊप्सेड हो जाएगी तो ज्यादा जाएगी और बढ़ते जाता है है कि जब आय तो देखा कि ऐसा क्या क्या है इसा क्यों हो रहा है इतनी अपिक्षा हाँ इतने नहें क्यों है मतलब गुसा और रोना इस एक देखा तो इसको रोना जादा प्यारा अधा था दिन पर गुसा नहीं हाता था इतना tu एक तो पहुर घुसा आry Ananda भाद में फिर वो रोहेंगे। त्वल्ण ऐसा क्या? असलै प्पन में ऐसा क्यों हो रहा है? बच्पत में ऐसा क्या हो गया कि इसका इसकी मानसिक्ता ऐसी हो गई है। बार बार आना पड़ेगा, कोचिंग ले ना पड़ेगा। तो तो इसने आना चालू किया बार बार चर्चा करना चालू कर दिया जब हम खुद करेगे तो कुछ मिलने रहा फिर मैंने उसको हिपनोडाइस किया कि अब भी तुम पीछे जारही है अपने life में जियसा भी वो सौला साल की थी तो अब पर उसने बदाया कि आठ साल की जब वो थी और जब स्कूल में थी वो तो उसके जो टीचर थे उसको कुछ से पूछा और पूछने के बात में उसको इतना जोर से चिलना है हो और उसको इतना बड़ा इंसल कर दिया कि उसको वहां के वह पेशा हो गई, क्लास में, सब लोग ह परा गई बच्चे सब हस रहे और बड़ा सीन क्रियेट हो गया बाद में उसको बच्चे टीज करने लगे जान पुछ के कुछ कॉमेंट पास करने लगे और फिर उसको डर लगना और फिर रोनाना चलो हो गया पुर्ब है तो जब ऐसी हिस्ट्री मिली कि निया इसका जड़ कहिं कि प्यूंट है कि बच्च मैंकूश तर्व में उसका उसने interpretation अपने दिमाग में ऐसा लगाया कि वे मैं कमजोर हूँ, मैं इतनी अच्छी नहीं हूँ, मैं इतनी powerful नहीं हूँ, मैं सामना नहीं कर सकती है ऐसा कुछ, मुझे आता नहीं है, ऐसे एक अपने मन में अपने बारे में ऐसी बात्चीत चलू किया, अपने subconscious mind में, अ और जब ऐसा दिमाग में चालूगा है continuously, subconscious mind में ये पुरा बैठा हुआ है, तो फिर बाहर वो जो दिख रहा है, वो दिख रहा है, उसको मैंने बाला वे आपको hypnosis के session करने पड़ेगी, उसको subconscious mind में जो बैठा है, वो निकालना पड़ेगा, उसको मैंने sessions दी है, बार बार उसको positive thoughts, positive visualization और वो scene बार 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 उसको मैंने imagine करने के लिए बोला, ऐसे कई scene फिर बाद में उसको बोला कि मैं imagine करो, कि जहां आपको ऐसा लग रहा था कि मैं कमजोरू और उसका सामना नहीं कर सकूँगी, वो scene वो imagine कर रही है और इधर relax बैठी हुई है, इधर hypnotized है, scene imagine कर और इधर hypnotized है, और relax बैठी हुई है, मतलब यह मैंने उसका deconditioning कर दिया, hypnotism में और धिरे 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 अच्छी होने लगे, धाई तीन मैने के बाद में बहुत ही अच्छी results मिले, और parents ने आके उसको बोला, बहुत ही अच्छी है यह और मुझे thank you बोलके बोल निकल तो इसा काफी बार ऐसा होता है कि बच्पन में ऐसे कुछ घटना हो जाते हैं उसका असर, उसका impact बड़ब्बन में होता है, हमको पता लगता नहीं है और अच्छे लगए तो जरू सब्सक्राइब करो, शेर करो, लाइक करो, आपके संबर्ग में ऐसे कफी सारे लोगवों कि उनके लाइब में ऐसा क्या हुआ कि जिसके होजे से आज हो सफर कर रहे हैं थैंक्स पर वाचिंग थैंक्यू वेरी मुच